हरियाणा से बीजेपी के लोकसभा प्रत्याशी और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी हमारे साथ हैं। मनोहर लाल जी, किस तरह के उत्साहित लोग कितने उत्साहित नजर आ रहे हैं?
बहुत अच्छा उत्साह लोगों में दिखाई दे रहा है और अभी तक जैसा पोलिंग भी बहुत अच्छी हो गई है। मात्र 2 घंटे में कहीं 125 कहीं 150 तक पोलिंग हुई है, लाइनें लगी हुई हैं। और बाहर जब मैं बूथों के ऊपर जब टेबल लगे हैं वहां पर पार्टी कार्यकर्ताओं का जब चेहरा देख रहा हूँ तो एक उत्साह का माहौल वहां बना हुआ है। और निश्चित रूप से इसमें मैं ये कह सकता हूँ कि हमारी लोकसभा की 10 की 10 सीटें और विधानसभा करनाल की भी हमारी सीट 11 कमल के फूल हम खिलाने वाले हैं।
चुनौतियां क्या देख के चल रहे हैं इस बार, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है ये चुनाव और क्योंकि सरकार तो बननी ही है, साथ ही राज्य के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है।
हाँ, देखिए, जब तक पोलिंग स्टार्ट नहीं हुई थी तब तक शायद ये आपका प्रश्न बड़ा प्रासंगिक था, लेकिन आज जब पोलिंग को मैं देख रहा हूँ इसलिए ये प्रश्न ही प्रासंगिक नहीं है, कोई चुनौती नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी के फेवर में वोटर्स जो है अपना मन बना चुका है और निश्चित रूप से हम 11 की 11 सीटें जीतने वाले हैं।
इंडिया अलायंस की क्या स्थिति रहेगी?
कोई स्थिति नहीं है, यानी कुरुक्षेत्र के अंदर आम आदमी पार्टी के जो कैंडिडेट हैं वो निश्चित हारने वाले हैं। हमारे नवीन जिंदल वहाँ स्वीप करेंगे और निश्चित रूप से मैं कह सकता हूँ कि कांग्रेस को भी उसका कोई लाभ होने वाला नहीं।
तो मनोहर लाल जी, आपसे यहाँ जनता भी मिल रही है, आम लोग, क्योंकि मुख्यमंत्री भी आप रहे हैं, तो क्या क्या सवाल जवाब कर रहे हैं या क्या कह रहे हैं आप?
नहीं, जनता तो आज अपना उत्साह जो है वो प्रकट कर रही है और वोट जो डाल के आ रहे हैं वो भी बताते हैं वोट डाल के आए हैं। और मैं उनसे पूछता भी हूँ कि परसेंटेज के नाते तो सब बताते हैं कि 2/3 से ज्यादा वोट जो भारतीय जनता पार्टी को पड़ रहा है।
75% इस बार इलेक्शन कमीशन ने टारगेट रखा है,
नहीं, निश्चित रूप से मुझे लगता है पूरा हो जाएगा, पूरा होगा।
और क्या अपील करना चाहेंगे सर?
सब लोग ज्यादा से ज्यादा वोट करें और मैं तो कहूंगा कि जो चुनाव आयोग ने अपील की है 75% की बात रखी है, उससे भी ज्यादा वोट पड़ना चाहिए और उसमें भी ज्यादा भारतीय जनता पार्टी को पड़ना निश्चित होगा, निश्चित होगा।
400 पर होगा सर? बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो ये थे हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, जिन्होंने कहा कि लोग जिस तरीके से उत्साहित हैं, नजर आ रहा है कि इस बार जो 400 पार का नारा है और हरियाणा में करनाल की अगर बात करें तो 11 सीटें, जिसमें 10 लोकसभा और एक विधानसभा की सीट जो है भाजपा के खेमे में जाएगी। तो ऐसे में भाजपा के प्रति लोगों का जो है सकारात्मक रवैया देखने को मिल रहा है और दूसरी तरफ उन्होंने लोगों से अपील भी करी है कि वो ज्यादा से ज्यादा मतदान करने के लिए पहुंचे। कैमरा पर्सन गुरविंदर के साथ पूजा वर्मा, Daily Post Punjab, Haryana, Himachal. तो ये थे हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, जिन्होंने कहा कि लोग जिस तरीके से उत्साहित हैं, नजर आ रहा है कि इस बार जो 400 पार का नारा है और हरियाणा में करनाल की अगर बात करें तो 11 सीटें, जिसमें 10 लोकसभा और एक विधानसभा की सीट जो है भाजपा के खेमे में जाएगी। तो ऐसे में भाजपा के प्रति लोगों का जो है सकारात्मक रवैया देखने को मिल रहा है और दूसरी तरफ उन्होंने लोगों से अपील भी करी है कि वो ज्यादा से ज्यादा मतदान करने के लिए पहुंचे। कैमरा पर्सन गुरविंदर के साथ पूजा वर्मा, Daily Post Punjab, Haryana, Himachal.